Okay, so today I am going to show you the best camera phone under 20,000 rupees. I know you are excited. यार देखो ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ एक बहुत ही कॉमन बजट है India में और इतने सारे phone से मार्केट में कि कंफ्यूज होना तो बनता है। ऊपर से तुम्हें काटने वाले भी बहुत लोग बैठे हुए हैं, उनका सिर्फ मुनाफा होना चाहिए, फिर चाहे तुम्हारे पैसे किसी बकवास phone पर लग जाए, किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता। वेल, आज मैंने तीन phone सेलेक्ट किए हैं, तीनों camera phone है। कैमरे के ऊपर मैंने ज़्यादा ध्यान दिया है, हालांकि कैमरे के अलावा अदर चीज़ें भी बेटर हैं, अलग अलग अपने प्रोज एंड कॉन्स हैं, सभी कुछ बताऊंगा, बस वीडियो से जुड़े रहना। काम की वीडियो है, चाहो तो कहीं सेव कर लो। और आज कैमरे के ऊपर कोई ज्ञान नहीं बांटा जाएगा, ज्ञान चाहिए तो पिछली वीडियोस में बहुत सारा बांट चुका हूँ, वहाँ देख सकते हो। चलो बात करते हैं। चलो स्टार्ट करते हैं iQOO Z7 से। ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ में ये नया नया चमचमाता हुआ phone मार्केट में आया है। iQOO वैसे तो गेमिंग पर काफ़ी ज़्यादा फोकस करता है, बट यहाँ पर इन्होंने कैमरे पर भी अच्छा काम किया है। अब देखो इसकी प्राइस है अराउंड नाइनटीन थाउजेंड, बैंक ऑफर्स अगर मिल जाते हैं, लगा देते हो तो थोड़ी सी डाउन हो जाएगी। अब क्योंकि आप लोगों ने थंबनेल पर camera phone से पढ़ा था, इसलिए पहले कैमरे की बात करेंगे। सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का वाइड लेंस है OIS के साथ, यस OIS। Twenty thousand के अंदर कुछ एक दो phone ही हैं जो कि OIS देते हैं। OIS का काम है हमारी फोटोज में, वीडियोस में स्टेबलाइजेशन प्रोवाइड करना। इसके अलावा ओवरऑल ये फोटो की क्वालिटी में भी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। साथ में देखो दो मेगापिक्सल का डेप्थ है, अल्ट्रा वाइड नहीं दिया, यहाँ पर पैसे बचाए गए हैं। So overall ultra wide photography तो नहीं कर सकते। अगर बात करें कैमरा सैंपल्स की, देन डेफिनेटली आपको इसका कैमरा लाजवाब लगने वाला है। अगर ना लगे ना तो पैसे वापस, अगर iQOO वाले दें तो ले लेना। स्टेबलाइजेशन यहाँ काफ़ी कमाल का लगा है और ये सिर्फ वीडियोग्राफी में ही नहीं, फोटो भी जब लोगे तो दिख जाएगा। इसके अलावा कलर्स वगैरह काफ़ी अच्छे आ जाते हैं, पोर्ट्रेट शॉट्स भी अच्छे ले सकते हो। ओवरऑल इसके कैमरे में मुझे कहीं भी कमी नहीं लगी और इसी वजह से इस लिस्ट में मैं सबसे पहले इसी phone की बात कर रहा हूँ। और सबसे अच्छी चीज़ मुझे पता है क्या लगी कि जैसे ही हम लो लाइट में शिफ्ट करते हैं, लो लाइट फोटोग्राफी भी यार काफ़ी कमाल की आती है, बहुत ही अच्छे से ये लाइट ले पाता है, जिसकी वजह से लो लाइट में भी काफ़ी ब्राइट फोटोज ले सकते हो। ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ में किसी और phone से इतना ज़्यादा एक्सपेक्ट करना गलत होगा। अब मैं इसके कैमरे की इतनी ज़्यादा तारीफ कर रहा हूँ तो ऐसा मत सोचना कि स्पॉन्सर्ड वीडियो है, इस चैनल पर फालतू की तारीफें नहीं की जाती। वेल वीडियोग्राफी फोटोग्राफी दोनों अच्छी कर सकते हो, स्टेबलाइजेशन अच्छा मिलेगा डेफिनेटली, फोटो की क्वालिटी कलर्स वगैरह बहुत अच्छे, सेल्फीज भी अच्छी ले सकते हो। चलो अब कैमरे को जरा साइड में रखो, अदर specs की बात करते हैं। सो, यहाँ पर देखो पांच फाइव जी बैंड्स हैं India में, नौ या दस लॉन्च हुए हैं, बट फिर भी फाइव जी कनेक्टिविटी अच्छी मिल जाएगी। लेकिन बैंड कम होने की वजह से ये एरिया टू एरिया डिपेंड करता है कि कहाँ पर किस बैंड की कनेक्टिविटी ज़्यादा अच्छी आ रही है। इसके अलावा वेट है one seventy three gram only. So light weight phone है, I P fifty four dust and water resistant rating के साथ आता है। बट यहाँ पर ना वाटर ड्रॉप नोच दी है, थोड़ा सा यूनिक डिजाइन है, बट फिर भी वाटर ड्रॉप ही है। पंच होल होती तो ज़्यादा बेटर हो सकता था और साइड की बेजल्स भी थोड़ी ज़्यादा है, जिसकी वजह से ना डिस्प्ले का जो डिजाइन है वो कहीं ना कहीं थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ कर जाता।
बाय द वे चमचमाती हुई एमोलेड डिस्प्ले है 90 हर्ट्ज की। H D R ten plus मिलता है, पीक ब्राइटनेस बहुत अच्छी है 1300 निट्स। और बता दूं कि डिस्प्ले क्वालिटी भी यहाँ मुझे अच्छी लगी, थोड़े कॉन्ट्रास्टी कलर्स हैं जो होते हैं ना, थोड़े सेचुरेटेड कलर्स, ज्यादा डिटेल में मत जाओ। ओवरऑल ये है कि डिस्प्ले क्वालिटी अच्छी है, डेफिनेटली कलर्स वगैरह अच्छे लगेंगे। स्क्रीन साइज थोड़ा छोटा है, छोटा mobile है, छोटा पैक बड़ा धमाका। एंड्रॉइड 13 मिलता है और शायद ये दो अपडेट भी देने वाले हैं। डायमेंसिटी 920 चिपसेट है, 920 चिपसेट यार इस बजट में मिलना बहुत बड़ी बात है, क्योंकि अभी थर्टी थाउजेंड की प्राइस में एक दो phone ऐसे हैं जो कि डायमेंसिटी 920 दे रहे हैं, बेशरम कहीं के। और साथ में U F S two point two storage type भी है, देन डेफिनेटली परफॉर्मेंस भी अच्छा है। इसके अंतुतु स्कोर्स वगैरह देख सकते हो, काफी ठीक है। अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट मिल जाता है, राजाओं वाली फीलिंग आएगी। फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड एमएच की बैटरी, फोर्टी फोर वाट की fast charging. So overall twenty thousand rupees में ये phone एक बिल्कुल बढ़िया पैकेज है, कहीं से भी आपको माथा पीटने पर मजबूर नहीं करने वाला। हाँ, छोटी छोटी चीजें ठीक हो सकती थी, जैसे कि वाटर ड्रॉप नोच और ये जो साइड की बेजल्स हैं। इसके अलावा दो स्पीकर्स भी लगा सकते थे, बट ओवरऑल एक लाइन में कहूँ then value for money phone है, definitely you can consider it. But अभी रुक जाओ मुन्ना, दो फोन्स बाकी हैं और बाकी ज्यादा डिटेल हमने स्क्रीन पर अच्छे से लिख दी है, आराम से पढ़ लेना। स्पेशली जिस phone पर तुम्हारी आंखें टिक रही हो उसके तो पढ़ ही लेना, बहुत टाइम लगता है ये सब लिखने में। प्रोज एंड कॉन्स देखने होते हैं, एसेट्रा एसेट्रा। नेक्स्ट ये phone अभी बिल्कुल लेटेस्ट ही मार्केट में आया है और बता दूं कि देखो इसकी प्राइस थोड़ी सी ज़्यादा है, अभी ये ट्वेंटी थ्री थाउजेंड में आ रहा है। बैंक ऑफर्स लगाते हो तो थोड़ा बहुत डाउन हो जाएगा, लेकिन phone अच्छा है। अब अगर एक दो हज़ार रुपये ऊपर लग जाते हैं तो मैं कहूँगा लगा सकते हो तो लगा लेना, अच्छा phone है, आपके पैसे खड्डे में नहीं जाने वाले। देखो कैमरे के नाम पर यहाँ तीन कैमरे चिपका रखे हैं, पहला 108 मेगापिक्सल का है। अब 108 मेगापिक्सल सुन के मुंह मत खोल लेना। साथ में 8 मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड भी है तो ये अच्छी बात है, और 2 मेगापिक्सल का मैक्रो भी है, लेकिन यहाँ OIS नहीं है। इस वजह से देखो फोटोग्राफी तो अच्छी कर सकते हो, डे लाइट फोटोज काफी अच्छी निकाल देता है, कलर्स बहुत अच्छे रहेंगे। अगर हम इसे आईक्यू से कंपेयर करते हैं तो दोनों में कोई मुझे बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं लगा, लेकिन जब बात आती है लो लाइट की, वहां पर मुझे iQOO Z6 से ज्यादा बेटर लगा just because of OIS, और वीडियोग्राफी में भी iQOO ज्यादा बेटर है। अब वो तीन चार हजार रुपए हम एक्स्ट्रा पे कर रहे हैं, बट फिर भी इतना अच्छा कैमरा यहाँ पर नहीं है। तो बता दूं कि ये phone ना मैं सिर्फ कैमरे के लिए रिकमेंड नहीं कर रहा, यहाँ पर और भी चीजें बेटर है। फोटोग्राफी में तो देखो iQOO और इसमें लगभग सेम सी कर सकते हो। हाँ, वीडियोग्राफी, लो लाइट फोटोग्राफी यहाँ पर iQOO ज्यादा अच्छा आ जाता है क्योंकि OIS दिया हुआ है। और अगर बात करें अदर specs की, जैसे कि फाइव जी बैंड्स यहाँ पर मिलते हैं टोटली सेवन, लेकिन मिसिंग है सेवेंटी सेवन। ये भी थोड़ा लाइट वेट है, पंच होल डिस्प्ले है, पंच होल डिस्प्ले ज़्यादा बेटर लगती है और साइड की बेसल्स भी कम है, सो डिस्प्ले का डिजाइन डेफिनेटली अच्छा लगेगा। और बता दूं कि I P fifty three rating है, तो पानी से ज्यादा खिलवाड़ मत करना। टेन बिट का मतलब होता है कट्टा भर भर के कलर्स। देखो eight bit display sixteen million colour से सपोर्ट कर सकती है, जबकि ten bit display one billion colour से सपोर्ट कर सकती है। पता भी है वन बिलियन में कितने जीरो होते हैं? कमेंट में बताओ। और इसके साथ में डोल्बी विजन भी दे रहे हैं, H D R ten plus भी दे रहे हैं। लेकिन जब मैंने इसकी डिस्प्ले देखी तो मुझे कहीं ना कहीं यार थोड़े से फीके कलर्स लगे। टेन बिट डिस्प्ले से जो एक्सपेक्टेशन थी उस पर तो ये खरा नहीं उतर पाया, बट फिर भी मैं कहूंगा कि यार twenty three twenty two thousand rupees में ये अच्छा phone है, अच्छी डिस्प्ले मिल रही है। टेन बिट डिस्प्ले इस बजट में मिलना बहुत मुश्किल है। साथ में गोरिल्ला ग्लास फाइव का प्रोटेक्शन भी है। और यहाँ पर स्क्रीन साइज ज्यादा है six point six seven inches. Android twelve पर ये लॉन्च हुआ था, अभी एंड्रॉइड थर्टीन मिल जाएगा और एंड्रॉइड फोर्टीन का भी अपडेट मिल जाएगा। अगर ये एंड्रॉइड थर्टीन पर आता तो फिफ्टीन तक जा सकता था। इसके अलावा प्रोसेसर अच्छा है, Snapdragon seven seventy eight G, big brother of Parle G.
साथ में UFS 2.2 storage type. Performance यहाँ पर भी अच्छा मिल जाएगा, अंतुतु स्कोर्स काफी अच्छे हैं, गीक बेंच 5 रिजल्ट से देख सकते हो, और थ्रोटलिंग टेस्ट में भी काफी अच्छा परफॉर्म करता है। देन डेफिनेटली मैं कहूंगा यार देखो परफॉर्मेंस यहाँ कमाल का है। वाईफाई 6 है, फिंगरप्रिंट साइड में लगा सकते हो, 5000 एमएच की बैटरी है, 67 वाट की फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है और 5 वाट की रिवर्स वायर्ड चार्जिंग भी सपोर्ट करता है। वायरलेस नहीं है, वायर लगाना होगा। ओके नेक्स्ट ना देखो iQOO Z7 का अल्टरनेटिव है। जैसे कि आपको पता होगा कि iQOO Vivo का सब ब्रांड है। पहले इन्होंने iQOO Z6 लॉन्च किया था एंड देन उसके थोड़े दिन बाद ही Vivo T1 लॉन्च हो चुका था, बिल्कुल कॉपी। और अब iQOO Z7 के साथ आया है Vivo T2। लेकिन यहाँ पर ना कंपनी ने कुछ चेंजेस किए हैं और इसी वजह से मैं इसके बारे में आज बात कर रहा हूँ। अब देखो यहाँ भी वही दो कैमरे हैं, OIS मिलता है, डिजाइन थोड़ा सा चेंज कर दिया इन्होंने, कैमरा सैंपल्स आपके सामने हैं। वीवो में भी डेफिनेटली अच्छे कलर्स मिलते हैं, कैमरा सैंपल्स अच्छे आते हैं, लेकिन अगर बाल की खाल निकालोगे तो iQOO के कलर्स थोड़े से ज्यादा बेटर लगेंगे, कहीं कहीं पर थोड़ी सी डिटेल ज्यादा कैप्चर कर पाता है। अब ये पॉसिबल है क्योंकि iQOO में चिपसेट ज्यादा बेटर है। लेकिन सरप्राइजिंगली नाइट फोटोग्राफी iQOO में मुझे बहुत अच्छी लगी थी और वीवो में मुझे और भी ज्यादा अच्छी लगी। हालांकि वीवो में शटर लैग थोड़ा सा ज़्यादा है, बट नाइट फोटोग्राफी यार कमाल की कर सकते हो। इसके अलावा सेल्फीज भी ज़्यादा बेटर ले सकते हो वीवो में। लेकिन कोई भी डिसीजन लेने से पहले और चीज़ें भी देख लो। यहाँ पर देखो प्रोसेसर स्नैपड्रैगन का 695 है और ये ना इस बजट का एक कॉमन सा प्रोसेसर है, ज़्यादातर फोन्स में मिल जाएगा। लेकिन डायमेंसिटी 920 एक अलग लेवल का प्रोसेसर है और बाकी अदर specs काफ़ी ज़्यादा सिमिलर है, दोनों का डिजाइन काफ़ी सिमिलर है, लेकिन परफॉर्मेंस ज़्यादा बेटर है iQOO में। और गेमिंग भी जहां iQOO 60 FPS तक ले जाता है, वीवो में 40 FPS पर ही दम तोड़ दिया जाता है। वैसे देखो मैं कोई कंपेरिजन वीडियो नहीं कर रहा, कंपेरिजन वीडियो आपको यूट्यूब पर बहुत सारी मिल जाएंगी, देख सकते हो। बट ओवरऑल मुझे दोनों में से कोई एक कंसीडर करना हो देन मैं iQOO को कंसीडर करूंगा। और बाकी आपको क्या करना है खुद देख लेना, specs मैंने अच्छे से स्क्रीन पर लिख दिए हैं, पढ़ सकते हो। सो ओवरऑल तीनों फोन्स के बारे में मैंने बता दिया, तीनों के अपने अपने प्रोज हैं, कौन से, अब किसको क्या चाहिए खुद देख लेना। वीडियो अच्छी लगी हो लाइक करो, नहीं किया है तो शर्म करो, कब करोगे। और अगर कैमरे के ऊपर ज़्यादा ज्ञान चाहिए तो मैं अपनी पिछली वीडियोस में बहुत सारा बांट चुका हूँ, मेरी पिछली वीडियोस स्टार्टिंग के 2-3 मिनट देख सकते हो, काम की है। चलो बस आज के लिए इतना ही, मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।